भाई यहाँ पे ऑफलाइन टिकट बिल्कुल नहीं मिलता है। देखो इन लोग ऑफलाइन के चक्कर में यहाँ पे ऑनलाइन टिकट नहीं लेके आए। भीड़ देखो टिकट के लिए कितना भीड़ है यहाँ पे यार। हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग, स्वागत करता हूँ आप सभी का एक और नई ब्लॉग में। दोस्तों आज मैं आया था दिल्ली का चिड़ियाघर और भाई यहाँ पे आप देख रहे हो, ये देखो भीड़, भाई भीड़ देखो, जो लोग टिकट बुक करके नहीं आए भाई देखो इन लोग ऑफलाइन के चक्कर में यहाँ पे ऑनलाइन टिकट नहीं लेके आए। भाई भीड़ देखो टिकट के लिए कितना भीड़ है यहाँ पे यार। भाई ये भीड़ किस लिए है कि भाई यहाँ पे ऑफलाइन टिकट बिल्कुल नहीं मिलता है, क्योंकि भाई जब से कोविड के बाद यहाँ पे ऑफलाइन टिकट बंद कर दिया, सिर्फ आपको ऑनलाइन टिकट मिलता है। तो लोग भाई घर से टिकट बुक करके नहीं आता और यहाँ आके देखो भाई कितना भीड़ है, लोगों के पास टिकट नहीं है। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को कम्प्लीटली दिखाऊंगा और बताऊंगा भाई आप ऑनलाइन टिकट कैसे बुक कर सकते हैं। तो भाई मोबाइल पे और लैपटॉप में दोनों में आपको दिखाऊंगा कैसे टिकट बुक होता है। तो ये देखिए पहले टिकट कैसे बुक होता है।
सो गाइस मैं ओपन कर चुका हूँ अपना क्रोम ब्राउज़र, तो यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे हम सबसे पहले सर्च मारेंगे delhi zoo online ticket. तो delhi zoo online ticket आप जैसे ही यहाँ पे टाइप करोगे तो यहाँ आ जाएगा। तो देखो Delhi zoo online ticket booking यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे हम सर्च करने के बाद यहाँ पे आ रहा है national zoological park, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो खुल चुका है और यहाँ पे आपको इस तरह दिखेगा। यहाँ पे लॉगिन लिखा है मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर टाइप करना है और नीचे आपको जो कैप्चर कोड है ये आपको यहाँ पे डाल देना है। डाल देने के बाद आपको नीचे लॉगिन विथ OTP में क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आ जाएगा वेरीफाई डिटेल, यहाँ पे आपको OTP डालना है। जो मोबाइल नंबर दिए उसमें आ चुका है OTP। तो यहाँ पे OTP डालने के बाद कुछ इस तरह आएगा। यहाँ पे देख रहे हो टिकट का डेट है, कौन सी तारीख को जाओगे। यहाँ पे दो स्लॉट है, या दो स्लॉट में कोई से भी स्लॉट में जा सकते हो। या नीचे है आपको क्वांटिटी कितना लोगों का टिकट है वहाँ पे टाइप करेंगे। इंडियन डॉलर का 80 रुपया है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे कंटिन्यू करना है। जैसे ही नीचे हम कंटिन्यू करेंगे यहाँ पे दो आते हैं, मेक चेंज, आप चेंज कर सकते हो, मेक पेमेंट, मेक पेमेंट पे हम यहाँ क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा थोड़ी देर में। यहाँ पे देख सकते हो खुल चुका है। और यहाँ पे आप अपनी credit card, debit card, net banking से पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही आप पेमेंट कर देंगे आपकी ईमेल आईडी, आपकी मैसेज में आपका टिकट आ जाएगा। ये लैपटॉप से बुक करने का तरीका।
तो भाई मोबाइल पे
दोस्तों मैं अपना मोबाइल ओपन कर चुका हूँ। मोबाइल के यहाँ पे मैं आ चुका हूँ गूगल में। आप यहाँ सर्च मारूंगा Delhi zoo ticket booking online. तो यहाँ पे देखो यहाँ पे भी सेम प्रोसेस आ चुका है। यहाँ पे आपको लॉगिन में क्लिक करना है। लॉगिन में क्लिक करने के बाद देखो यहाँ लॉगिन आ गया। यहाँ पे आपको फिर मोबाइल नंबर डालना है, सेम प्रोसेस। मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे आपको आएगा ऑप्शन कैप्चर कोड का। मोबाइल नंबर डाल दिए, यहाँ पे कैप्चर कोड हम डाल देंगे। कैप्चर कोड डालने के बाद आपको यहाँ पे नीचे दिख जाएगा लॉगिन विथ OTP। OTP में क्लिक करने के बाद यहाँ पे OTP आ जाएगा आपकी मोबाइल पे। तो यहाँ पे जैसे OTP हम डाल देंगे, डालने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। मेक प्रोफाइल पे यहाँ जनरल टिकट बुक करना है। यहाँ पे आपको तारीख, उसके बाद स्लॉट सिलेक्ट करना है, उसके बाद क्वांटिटी सिलेक्ट करना है कि कितना लोगों का टिकट बुक करना है, बच्चों के सीनियर सिटीजन कौन सा बुक करना है। उसके बाद आपको सब कुछ डालने के बाद आपको आना पड़ेगा, सबसे नीचे हम आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे क्वांटिटी में डाल रहा हूँ, क्वांटिटी एक डाल दिया तो 80 रुपये आ गया। उसके बाद सबसे नीचे हम आएंगे, यहाँ कंटिन्यू पे हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ देखो टिकट आ गया कुछ इस तरह। यहाँ पे सारा कुछ डिटेल आ जाएगा। यहाँ पे आपको मेक चेंज भी कर सकते हो और मेक पेमेंट। अब जैसे हम पेमेंट में क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा आपकी पेमेंट का प्रोसेसिंग। यहाँ पे देख सकते हो आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और यहाँ पे आपको नेट बैंकिंग तीन ऑप्शन देता है। तीन ऑप्शन से आप यहाँ पे आप कर सकते हैं। अब जैसे आप यहाँ पे पैसा पे कर देंगे आपका टिकट आपके मोबाइल में आ जाएगा।
तो सो गाइस, जैसे कि आप लोगों ने देखा, मैंने कंप्लीट जानकारी दिया, कंप्लीट आपको दिखाया कि ऑनलाइन टिकट कैसे बुक करते हैं भाई। मोबाइल से भी दिखाया और लैपटॉप पे भी बुक करके दिखाया। और पेमेंट प्रोसेसिंग मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पर डेबिट कार्ड से भी कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग से कर सकते हो। तो भाई कितना ईजी है ना दिल्ली जू का टिकट बुक करने का तरीका। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like, comment, share and subscribe ज़रूर कर देना भाई। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।